हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नया वीडियो में। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं bitcoin के बारे में, ऑल्ट कॉइन्स के बारे में, साथ ही बात करेंगे नेक्स्ट हंड्रेड एक्स कॉइन के बारे में जो कि Binance पे आ रहा है और फ्री में आप अर्न कर सकते हो इसके टोकन। आपको कुछ सिंपल सी प्रोसेस करनी है, वो सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। बहुत दिनों बाद वीडियो आ रहा है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। Bitcoin और ऑल्ट कॉइन्स के बारे में आपको बताएंगे क्योंकि bitcoin हॉल्विंग होने के बाद भी यहाँ पे ज़्यादा Pump नहीं कर रहा है, तो कब तक Pump आ सकता है, साथ ही altcoin में कब मैसिव मूव आएगा उसके बारे में भी इस वीडियो में पता चलेगा। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहां पे आपको बताते हैं पूरी डिटेल में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे आपको ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं bitcoin के बारे में। यहाँ पे अगर आप देखो ये डेली का चार्ट हमने ओपन किया है और अभी bitcoin आफ्टर हॉल्विंग अगर आप देखोगे तो लगभग यहाँ से करेक्शन लेके लगभग सेवन परसेंट तक नीचे आया है और I still believe अभी bitcoin में थोड़ा बहुत गिरावट बाकी है। Bitcoin हो सकता है ये सिक्सटी वन थाउजेंड डॉलर के आसपास में यहाँ पे टच करे, उसके बाद में यहाँ से हमें कुछ अपसाइड में bitcoin जाता हुआ दिखाई दे यहाँ पे ऊपर, उसके बाद में यहाँ पे एक अच्छा मूव आएगा और altcoin में भी अच्छा खासा Pump आ सकता है। तो अभी अगर आपको bitcoin को डिप में बाय करना है तो सिक्सटी थाउजेंड डॉलर या फिर अगर ये ब्रेक करेगा तो हो सकता है कि विक जो है ये फिफ्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक की भी मारे। यहाँ पे आपको डेफिनेटली bitcoin को बाय करना है अगर आपने मिस किया है। बाकी altcoin में एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, पर देखो altcoin का अगर आप ये सोच रहे हो कि altcoin डेड हो गए हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं है। altcoin में बड़ा Pump जरूर आएगा। altcoin का यहाँ पे bitcoin का डोमिनेंस अगर आप देखो फिफ्टी सेवन परसेंट तक हिट करने के बाद में अभी रिवर्सल लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर डोमिनेंस यहाँ से गिर के और लगभग यहाँ पे फिफ्टी टू तक भी आती है तो altcoin में मैसिव मूव आने वाला है, Pump करेंगे और अच्छा रिटर्न आपको altcoin में देखने को मिलेगा। इसलिए altcoin को डिप में यहाँ पे बाय करके चलो, altcoin को मिस मत करना। अभी डेफिनेटली वो ज़्यादा मूव नहीं कर रहे हैं, पर आने वाले टाइम में altcoin में बड़ा Pump जरूर आएगा, इसलिए बस होल्ड करके चलो, थोड़ा सा पेशेंस रखो। एक दो महीने हो सकता है bitcoin यहाँ पे साइडवेज रहे, क्योंकि bitcoin की हॉल्विंग के बाद में थर्टी टू सिक्सटी डेज तक bitcoin लगभग साइडवेज रहता है। प्रीवियस हॉल्विंग के जो डेटा है उसको अगर आप देखोगे तो तीस से साठ दिनों तक bitcoin साइडवेज में रहने के बाद में बड़ा Pump यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, तो bitcoin को अभी डिप में बाय करने का टाइम है, सिक्सटी वन थाउजेंड डॉलर के आसपास आए यहाँ पे बाय करो, या फिर अगर विक लगे fifty seven, fifty eight thousand dollar, ये दोनों बेस्ट लेवल रहने वाले हैं। बट altcoin में बड़ा Pump जरूर आने वाला है क्योंकि यहाँ पे डोमिनेंस जो है वो रिजेक्ट होते हुए नजर आ रही है और altcoin अच्छा खासा यहाँ पे Pump करेंगे। तो जो भी altcoin आपको बताया जाए उसको बाय करके यहाँ पे रखना है। नेक्स्ट दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं Binance लॉन्च पूल के नेक्स्ट प्रोजेक्ट के बारे में, जिसकी बहुत ही ज़्यादा हाइप है और इसमें फार्मिंग करना बिल्कुल भी मिस मत करना आप लोग। यहाँ पे अगर आप देखो रेंजो यहाँ पे इंट्रोड्यूस हो चुका है Binance लॉन्च पूल पे, जहाँ पे आपको यहाँ पे बी एन बी और F D U S D farm करना है और इसके एवज में आपको आर ई टोकन जो है ये फ्री में मिलेंगे और बाद में आपको BNB और FDUSD भी वापस मिल जाएगा। फिफ्टी थर्ड प्रोजेक्ट है Binance लॉन्च पूल पे और ये एक लिक्विड रीस्टेकिंग प्रोटोकॉल है। जिस तरीके से LDO जो प्रोजेक्ट है वो काम करता है उसी तरीके से लगभग सेम ये भी काम करता है, पर LDO में जो सप्लाई है वो 1 बिलियन के आसपास में, इसमें 10 बिलियन है। तो यहाँ पे अगर आप फॉर्म करेंगे ना तो आपको ज़्यादा टोकन मिलने के चांसेस हैं और प्राइस भी लगभग 1-2 डॉलर के आसपास में जाने के इसके भी चांसेस यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। तो इसको ज़रूर यहाँ पे इस पर पार्टिसिपेट कर लेना। इसके बारे में पूरी डिटेल आपको यहाँ पे बताऊँगा मैं। यहाँ पे अगर आप देखो तो टोकन का जो नेम है रेंजो है, REZ है। मैक्स टोटल टोकन सप्लाई जो है वो 10 बिलियन है इसकी। लॉन्च पूल में 2.5% यहाँ पे सप्लाई आ रही है और टोटल सप्लाई जो इनिशियल सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो सिर्फ 10.50% है, जो कि काफ़ी कम है। इससे प्राइस ऊपर जाने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हो सकते हैं। स्टेकिंग टर्म है, आपको KYC यहाँ पे होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे BNB pool में आपको ज़्यादा टोकन मिलेंगे तो कोशिश करना कि BNB stake करो, ज़्यादा आपको कॉइन यहाँ पे मिलेंगे। बाकी यहाँ पे आप डिटेल देख सकते हो, फार्मिंग पीरियड 24 तारीख से लेके 29 तारीख तक होने वाला है। 30 तारीख को जो है ये लिस्ट हो जाएगा और आप उसमें ट्रेड करके सेल करके इसे यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हो। ये है इसकी वेबसाइट जो कि फार्मिंग भी है। आपको मोबाइल ऐप पे अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको लॉन्च पूल पे जाना है और वहाँ पे जाके आपको रेंजो का फार्मिंग यहाँ पे दिख जाएगा। FDUSD में इस बार इसने रिकॉर्ड तोड़ दिया है जो कि बहुत ही ज़्यादा है। 3 बिलियन से ज़्यादा यहाँ पे लोगों ने FDUSD stake किया है। 3.59 बिलियन डॉलर है जो कि मैसिव है। इसके पहले इतना रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पे FD stake नहीं हुआ है। और BNB में वहीं बात की जाए तो लगभग यहाँ पे 18 मिलियन के आसपास का है। अभी इसमें शो नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों, कुछ स्लो चल रहा है शायद नेट, इस कारण से। 18 बिलियन के आसपास में BNB में यहाँ पे स्टेक हो चुके हैं। मैं मोबाइल पे यहाँ पे देख चुका हूँ। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे स्टेकिंग लोग कर रहे हैं और अच्छा खासा आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। तो अभी भी टाइम है, अभी भी मौका है, आप यहाँ पे रीस्टेक कर सकते हैं। ये है रेंजो की वेबसाइट, यहाँ पे आप देख सकते हैं eigen layer liquid restaking hub है ये। और यहाँ पे आपको इथीरियम का रीस्टेकिंग करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जहाँ पे अच्छा खासा APR आप अर्न कर सकते हैं। यहाँ पे 1.39 APR आप देख सकते हैं, रेंजो पॉइंट्स भी मिलते हैं। साथ ही यहाँ पे टोटल वैल्यू स्टेक जो है अभी 3.3 बिलियन डॉलर हो चुकी है, तो ये काफ़ी अच्छी है। आइगन लेयर पॉइंट्स भी आपको यहाँ पे मिलते हैं, रेंजो पॉइंट भी मिलते हैं। तो इसके अगर आप थ्रू आप यहाँ पे रीस्टेकिंग करते हैं तो बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे इथीरियम आपको डिपॉजिट करना रहता है और ई इजी ETH holder जो है 100% आइगन लेयर पॉइंट्स यहाँ पे रिसीव करेंगे। साथ ही यहाँ पे BNB chain का भी WBETH आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हो, यहाँ पे भी आपको पॉइंट्स मिलते हैं। साथ ही यहाँ पे लाइडो जो है वो ST ETH भी आप यहाँ पे कर सकते हो डिपॉजिट, तो ये भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है। इन्वेस्टर आप देख सकते हो, Binance लैब्स है, उसके बाद में यहाँ पे और भी बड़े-बड़े वेंचर्स हैं जिन्होंने यहाँ पे तगड़ा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया हुआ है, ठीक है। तो इस पे इन्वेस्ट करना मत भूलना। यहाँ पे आपको सिंपली आ जाना है और आने के बाद में आपका BNB या FDUSD यहाँ पे स्टिक कर देना है। BNB में आप देखो 18.5 मिलियन डॉलर यहाँ पे स्टेक हो चुका है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना बी एन बी बाय के स्टेक करो, और जितने ज़्यादा आप बी एन बी बाय करके स्टेक करोगे उतने ज़्यादा चांसेस बनेंगे कि आप इसमें ज़्यादा टोकन अर्न करोगे। और वैसे भी देखो इसकी सप्लाई ज़्यादा है तो टोकन आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे मिल सकते हैं, ज़्यादा मिलने के चांसेस। जैसे पिछले वाला जो टोकन था ओमनी, उसमें बहुत ही कम मिले थे, पर प्राइस उसका लगभग फिफ्टी फाइव डॉलर के आसपास में गया था। तो इसका जो प्राइसिंग है लगभग एक डॉलर दो डॉलर के आसपास तक जाना चाहिए। स्टेबल होगा, हो सकता है आधे डॉलर के आसपास में, तो एक अच्छा मौका रहेगा आपको अच्छे खासे प्रॉफिट में सेल करने का। तो ये थी दोस्तों पूरी डिटेल Binance लॉन्च पूल के इसके बारे में। आपको सिंपली बी एन बी या एफ डी एस डी स्टेक कर देना है, बाद में आपको बी एन बी या, अ, एफ डी एस डी भी वापस मिल जाएगा और इसके एवज में आपको रेंजर जो टोकन है वो भी आप, आपको वापस मिल जाएंगे। तो जाके फटाफट से यहाँ पे जाके स्टेक कर लेना, जिससे आपको अच्छे खासे यहाँ पे टोकन मिलेंगे। मैंने ऑलरेडी कर दिया है। बाकी यही था दोस्तों आज का ये वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.